नमस्कार, ये हैं साकेत गोखले, ये एक पॉलिटीशन है, पहले ये कॉंग्रेस पार्टी में होते थे और आज कल ये तरणमूल कॉंग्रेस में हैं हलांकि इनको पॉलिटीशन की तरह नहीं, एक एक्टिविस्ट के तौर पे जाना जाता है वहीं पर अगर कोई आम आदमी है, जिसका किसी पॉलिटीकल पार्टी से दूर दूर तक कोई कनेक्शन ना हो, जिसने कभी कोई इस तरह की ओगनाईजेशन अटेंड नहीं कियो, वो आम आदमी अगर इनको कभी कुश्यन करता है, तो उसको तौरंट पलट के बीजेपी, बी और उसी के अधार पर इन्होंने जो है, क्राउड फंडिंग करवाई अपने सपोर्टर्स के थ्रू, इन्होंने कहा कि भई, मैं यह सब करता हूँ, और मुझे इसके लिए आप सपोर्ट कीजे, मुझे इसके लिए पैसे की जरूरत है, और क्राउड फंडिंग कराते समय, इन्होंने जो ट्वीट किये थे, इन्होंने साफ साफ कहा था कि जो भी पैसा आप मुझे दे रहे हैं, मैं उसका हिसाब किताब आपको दूँगा, यह इनका ट्वीट आप देखिए, तो उसके बेसिस पे इनको काफी पैसा मिला, साथ में more power to you, और लगे रहो साकेत, और इन्होंने करीब 70-80 लाख के आसपास बना लिये, और वो पैसा आने के कुछ टाइम के बाद यह मुकर गये, इन्होंने कहा कि नहीं, मैंने तो ऐसा कभी नहीं कहा था कि मैं इन पैसों का हिसाब किताब दूँगा, यह तो मेरे अपने खर्चे के लिए पैसे थे, एक तरह क सैलरी थी, कि भई मैं एक्टिविजम करता हूँ, इसलिए मैं कोई और जॉब नहीं कर पाता, तो इसलिए यह पैसे मेरी महीनों की कमाई है, तो साकित गुखले कोई पहले वेक्ती नहीं है, जिन्होंने ऐसा किया, ना ही वो आखरी होंगे, इसके अलावा राना अयूब ए इसमें कोई objection वाली बात नहीं है, बट मैं ये examples लेके और साथ में कुछ और example लेके, एक larger picture आपके सामने रखना चाहता हूँ, वो ये है कि donation और crowdfunding एक business बन कर रहे गया है, आप सब को याद होगा जब भारत में second COVID wave आई थी, तो बहुत बुरा हाल हुआ था, चाहे आप health services ल पिटल के बाहर दम तोड़ा, लोगों ने घर पे दम तोड़ा, ambulance नहीं मिल रहा, oxygen cylinder नहीं मिल रहा, so ऐसे time में लोगों की social media wall के उपर एक ad दिखना शुरू हुआ, उस ad में ये वाली image यूज हो रही थी, और साथ में caption था, help India breathe, अब किसी भी देश में दो तरह के लोग होत ब्लेम गेम, टॉंटिंग या इसी तरह की चीज़े करते रहते हैं, और दूसरा एक ग्रूप होता है जो कि इस चीज़ को temporarily backseat पर रखके पहले चाहता है कि वो contribute करें, वो help करें, किसी तरीके से, उस वाको के सामने सब बिखरता हुआ देख रहा है, he wants to help, so ऐसे लोगों को ये एड बहुत अपीलिंग लगा और साती साथ इसको इसी एड को, इसी इमेज को और इसी crowdfunding को बहुत सारे social media influencers ने भी promote किया था और लोगों से अपील की थी की, please donate करो, help India breathe, so इस crowdfunding का पहले जो goal था वो ये था कि 1.8 करोड रुपीस जमा किये जाएंगे, जैसे ही 1.8 करोड का target पूरा हुआ, क्योंकि लोगों ने दिल खोल के donate किया, जैसे target पूरा हुआ 1.8 का, इन्होंने उसको बढ़ा के 3 करोड कर दिया, target को, उसी दिन, जैसे 3 करोड का target पूरा होने वाला था, उन्होंने इसको बढ़ा के 5.something करोड कर दिया, और तब लोगों की जो हैं कान इसा तो नहीं होता है, और जब तक किसी को कुछ समझ में आता, इस organization ने, correct estimate तो कोई नहीं बता सकता, लेकिन बहुत सारी reports के साब से 70 से लेकर 200 करोड के रुपे के बीच में इन्होंने पैसा बनाया और ले गए, ये सब हो जाने के बाद, कुछ media houses ने इसको investigate किया, तो उन् ये एक NGO है, US-based, जो की Muslim doctors, Muslim dentists, Muslim healthcare workers की association से बनी है, और ये लोग काम करते हैं, Muslim patients की बेहतरी के लिए, यहाँ पर मैं साफ साफ कहना चाहूँगा कि ये मेरा opinion नहीं है, ये मैं बना कर नहीं कहा रहा हूँ, ये इमाना की website पे आज भी लिखा हो, आप खुच जाके दिख सकते ह हैं, ये एक Muslim organization है, NGO है, जो की Muslim patients के लिए काम करती है, इनका, इंडिया में कोई office नहीं है, कोई branch नहीं है, इनका इंडिया से कोई लिना देना नहीं है, बट इन्होंने इंडिया से करोड़, लगभग 200 करोड़ के आसपास help India breathe के नाम पे जमा किये और लेकर चलते बने, इमा किया है, for terror funding, Canadian authorities ने ये पाया कि इसना, जो की इमाना की parent organization है, वो जमु एन कश्मीर में जमायत Islami के through terror funding कर रही थी, इसके लिए Canadian authorities ने इनको ban किया है, इमाना और इसना का पाकिस्तानी आमी के साथ भी लेना देना है, इनका, उनके साथ connection है, again, इंडिया में इनका कोई office नही नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये सारी चीजे सामने आने के बाद, जो media houses ने इमाना के director को approach किया, उनका view जानने के लिए, तो उनोंने बड़े वेग से reply दिये, कि भई हमने इंडिया के different hospitals को इतने oxygen cylinder पहुंचा है, इतने oxygen concentrator पहुंचा है, इतने face mark पहुंचा है, वगरा इमाना कोई पहली organization नहीं थी, जो second wave के time पर पैदा हो गई अचानक से, और उसने इस तरह की और भी organizations है, मैं नाम नहीं लेना चाहता है, क्योंकि उसमें से कुछ Indians भी हैं, और लोग off-end हो जाते हैं, खेर, आप कुछ समझदार हैं, तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा क कैसे कर लिया जाता है, कैसे लोगों को बेपूफ बना दिया जाता है, जैसे ही देश में कोई crisis situation create होती है, वो crisis realistic भी हो सकता है, perceived भी हो सकता है, second wave जैसे कि realistic crisis था, perceived मतलब कि आप ऐसा महौल create कर दो कि system जो है, वो collapse हो रहा है, democracy खत्रे में है, हमें आपको ही मिलकर कुछ करना पड़ेगा, देश तो बरबाद हो रहा है, सो ये situations create की जाती है, आपके दिमाग में कि भी कुछ कर बढ़ है, जब ए crisis situation create होता है, तो फिर लोगों तक responsibility देने की कोशिश की जाती है, कि अब हमें और आपको मिलके कुछ करना पड़ेगा, मैं आपका leader हूँ, मैं करूँगा, आप मेरे हाथ मजबूत करें, तो ये वाला जब scenario create हो जाता है, तो उसके बाद crowdfunding की शुरुवात की जाती है, तो जो इमाना ने किया वो ये था कि उन्होंने social media ads का use किया, social media ads क्या होते हैं, अगर आपकी पास कोई page है, आपका page है, कुछ facebook page है, instagram page है, या twitter account है, तो आप promote कर सकते हो, promote का मतलब है कि आप facebook, twitter या instagram को पैसे देंगे, और वो उस पैसे से आपकी जो desired audience है, उनकी wall पर वो image दिखाई देगी, मुझे कैसे पता है, मेरा अपना facebook page है, तो आप देखिए, मैं example के साथ दिखाता हूँ आपको, कि ये मेरा post है, इसके नीचे ये जो tab का button आ एक blue color का button है, उस पे लिखाऊ है boost post, जब मैं इस boost पे click करता हूँ, तो मेरे सामने एक लंबा चोड़ा description आ जाता है, कि आप ये post कितने लोगों को दिखाना चाते हैं, किस age group वालों को दिखाना चाते हैं, उनके interest क्या है, अगर आप selected audience को target कराना चाते हो, तो usually ये लोग target कर करते हैं, वे लोग जो NGOs में believe करते हैं, keto, milap में believe करते हैं, dog lover है, humanity में believe करते हैं, तो audience select करते हैं, age group select करते हैं, कितना पैसा खर्च करना चाते हो, select करते हैं, और वो particular ad जो है, उसके बाद उन लोगों की wall पे दिखने लगता है, तभी आपने notice किया हो गए, जब second wave चल रही थ तो उसके बाद में ये hire करते हैं, social media influencers को, influencers जो हैं, वो आपके tik-tok, insta वाले भी हो सकते हैं, और ये film actors वगरा भी होते हैं, तो इनने से ज़्यादातर का कोई इमान धरम नहीं होता है, इन्होंने कभी इमाना का नाम नहीं सुना, कुछ नहीं, लेकिन ये उसको उठा कर media reports है, chap Indian Express देख लो, या News 18 देख लो, उन्होंने ये चीज सामने लाई है, कि influencers जो हैं, वो paid marketing करते हैं, so इमाना के case पे भी film actresses ने भी किया, और influences ने भी किया, मेरे पास इस बात का कोई confirm proof नहीं है, कि उनको कितने पैसे मिले होंगे, क्या मिले होंगे, तो ये, ये मैं आपक करना चाहें, आपकी मरजी है, नहीं करना चाहें, आपकी मरजी है, so influences को pay किया जाता है, ताकि वो लोगों को urge करें, कि भई, please donate करो, India crisis में है, और usually क्या होते हैं, followers जो होते हैं, वो अपने influences पे blindly believe करते हैं, उनका faith होता है, अब जैसे अगर आप लोग मुझे पसंद करते है और मैं आप से कहूँ कि फलाने फलाने नुकड़ पे एक बुड़ा वावा है, जिसकी बहुत हालत खराब है, साथ में तो चार फोटो चिप का दूँ और हमें इसकी help करनी पड़ेगी, so मैं भी यहां 2-3 लाख रुपे कर सकता हूँ, क्या नाम है, इकटा, so इस emotions का अचान नहीं था, आचानक से जो है, वो करोडो रुपे बना लेती है, इस तरीके से. नेक्स्ट हम आते हैं, इंडिया की फेवरेट क्राउट फंडिंग साइट्स पे, जैसे केटो हुआ, मिलाप हुए और इस तरह की और भी हैं, तो इस पर बड़े लोगों का faith है, लोगों को लगता है कि इस पर कुछ है, तो वेरिफाइड ही है, बिकॉस केटो मिलाप, जो लोग चला रहे हैं, पैसे वाले लोग है, वो क्यो धानली करेंगे, तो अच्छा काम कर रहे हैं, तो मैं थोड़ा डिटेल में गया, इसके केटो का मैंने terms and conditions पढ़े, बहुत लंबा है, अगर आप पढ़ने बैठोगे तो काफी time लग जाएगा आपका, बट मैंने पढ़ उस medical document की authenticity की responsibility purely, purely, purely campaigner के उपर होती है, केटो की या मिलाब की कोई responsibility नहीं है, कल को document फरजे निकलते हैं, तो आप केटो या मिलाब को question नहीं कर सकते हैं, उनका यह कहना है कि हम तो merely platform दे रहे हैं, इनका responsibility है, जो campaign करवा रहे हैं, कि आप authentic चीजे डाले हमारी website पे, authentic documents दे, authentic case और साथ साथ जो हैं, वो donors को भी advice कर रहे हैं, कि आप भी सोच समझ के करें, हमारी कोई responsibility नहीं है, तो भही या इंडिया है, यहाँ पर तो fake अधार काड़ भी बन जाते हैं, fake voter काड़ भी बन जाते हैं, अधर की fake degrees भी बन जाती हैं, तो fake medical document कौनसी बड़ी चीज है, तो इस hospital का नाम डाला है, वो hospital exist नहीं करता है, जिस patient का नाम डाला है, अपने hospital phone के, वो patient ही exist नहीं करता है, तो ऐसे में सवाल उपने तो लाजमी हैं, एक और चीज़ आपने notice की होगी, कि यह जो crowdfunding platforms होते हैं, यह paid promotions भी करते हैं, आप YouTube चला कर देख लो, कोई भी वीडियो, उसके starting में जो add आता है, maximum cases में वो keto milab का add होता है, और उसको बड़े artistic तरीके से बनाया जाता है, उसमें, background music के साथ, दर्द भरा music होता है, जो camera angle होता है, जो lines बूली जाती है, patients द्वारा उसमें, बहुत ही गरीबी और लाचारगी दिखाई जाती है, आप मजबूर हो जाते हो donate कर सिर्फ इतना ही नहीं, in fact social media जो influences होते हैं, उनको भी keto milab के link post करने के लिए, लोगों से crowdfunding appeal करने के लिए पैसे दिये जाते हैं, so अगर आप एक crowdfunding website चला रहे हैं, humanitarian ground पे तब तो मुझे समझ में नहीं आता कि आप advertisement में इतना पैसा क्यों फूग रहे हैं, बट ऐसा नहीं है, keto milab जो है, वो एक for profit platforms हैं, और जो भी crowdfunding होती है, उसका unless वो decide करें कि इस वाली crowdfunding में हम पैसे नहीं काटेंगे, maximum crowdfunding में crowdfunding platforms का अपना cut होता है, अपना पैसा होता है, so जब आप earn कर रहे हो एक crowdfunding platform से, तो आपकी responsibility बनती है कि उस website पे जो post किया जा रहा है, वो authentic हो, जबकि इन और सर्फ campaigner के उपर है, platform की कोई responsibility नहीं है, तो कल को कोई जो है, कोई क्या होता है, फरजी document डालके, फरजी चीज़े लगा के जो है, emotional appeal करके लोग पैसे बना लेते हैं, और आपको realize भी नहीं होता है, तो अब हम आते है solution के उपर, कि अब किया क्या जाए, मेरा ये video बनाने साम आए, बजा है इसके कि उसको कोई loot रहा हो, कोई पैसे वाला आदमी जिसके पास already पैसा है, कोई scamster है, कोई इस तरह का वेक्ती है, क्योंकि इसके दो नुकसान होते हैं, एक तो जिस गरीब के लिए पैसा आपने भीजा तो उस तक पहुँचा नहीं, और दूसरा, कल को जब यह scam सामने आता है, तो यह सब को पता चलता है, और उससे वे लोग जो वाकई किसी की help करना चाहते हैं, वो भी discourage होते हैं, तो एक society के तौर पे नुकसान होता है, एक individual के तौर पे नुकसान होता है, तो आप अपना पैसा, अगर आप किसी गरीब की है, किसी मजबूर करना चाहते हैं, तो आप थोड़ा से effort डालें, medical documents चेक करें, phone number मागें, और बाते करें, medical history निकालें, कौन doctor treat कर रहा है, उस hospital के बारे में net पर सरच करें, उस doctor के बारे में net पर सरच करें, यह सब जानकारी पता लगाना कोई बड़ी चीज नहीं होती है, उसके बाद ही अग आपके, आपकी maid हुए, आपके driver हुए, आपके servant, आसपास गरीब लोग, आपको दुनिया बर के गरीब लोग मिल जाएंगे, अपने शहर से बाहर निकलिए, थोड़ा सा आगे, कोई जोबड़ी जाके, adopt कर लीजे, कोई किसी school में, गरीब बच्चे adopt कर लीजे, और जब आ मैने 12,000 पकड़ा रहे हैं, आप book sponsor करें, stationery sponsor करें, uniform sponsor करें, हर चीज, बोलो मुझे bill दो, मैं पे करूँगा, अपने आसपास की local NGOs को donate करें, जिन पर आप trust करते हो, वे NGOs, जो कभी ad नहीं करती हैं, जो कभी आपके पीछे नहीं भागती हैं, आपसे जबरदस्ती call करकर करके, आपसे पैसे नहीं मानती हैं, जो वाकई काम कर रही हैं, selflessly काम कर रही हैं, उनको donate करें, या खुद अपने असपास जाके लोगों की help करें, और अगर आपको crowdfunding के through donate करना ही हैं, तो कम से कम verify करें, कोई भी चीज सर्फ glamorous है, एक अच्छी image post करती है, साथ में English caption है, और आपके favorite influencers उसको promote कर रहे हैं, तो आपको जजबा आ जाता है कि मैं भी करूँगा नहीं, ऐसा ना करें, आपका पै पैसा है, मुझे problem नहीं होनी चाहिए, लेकिन मेरा सुर्फ video बनाने का मकसद यही है, कि अगर आप को humanitarian काम करना चाहते हैं, तो क्यों ना आपका पैसा वाकई humanitarian वाले काम में जाए, बजाए किसी जालसाज की jail में, तो यही इस video को बनाने का मकसद था, last में एक request और है आप स कि प्लीज इस video के description को जरूर पढ़ियेगा, thank you very much, jahin.